नमस्ते, आप सभी का स्वागत है Sunny Ka Zayka में। आज हम लाए हैं ONE-POTMEAL recipe, यानी कि एक ही बर्तन में हम बनाएंगे हमारी recipe, जो कि बनाना बहुत ही आसान होने के साथ ही साथ बहुत ही tasty भी है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो आप उसे लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर से सब्सक्राइब करें। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं हमारी Mexican rice recipe.
तो ये देखिए, एक कप हमने बासमती चावल लिया है, आप या कोई भी चावल ले सकते हैं। उसको हमने आधा घंटा भिगो लिया था। तो ये देखिए भीगे हुए चावल है जिसका हमने पानी निकाल लिया है। तो ये जो एक कप जो चावल है ये लगभग 200 ग्राम वज़न में है। तो एक पैन में हम ले लेंगे एक टेबलस्पून तेल और उस पर हम डाल देंगे एक टेबलस्पून बटर। अब उसको हम मेल्ट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो हम recipe बना रहे हैं ये ONE-POTMEAL recipe है, यानी कि एक ही बर्तन में हम पूरे recipe को तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही tasty, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही कम समय में बनके तैयार हो जाती है। अब उसमें हम एक चम्मच डालेंगे चॉप किया हुआ गार्लिक, जिसको हमने बारीक चॉप कर लिया है, उसको हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। इस तरह से हम चलाते रहेंगे चम्मच को। अब इसमें हम डालेंगे प्याज, जो आधा कप हमने बारीक काट लिया है, उसको भी ऐड कर लेंगे और इसको भी हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये recipe है बहुत ही कम टाइम में ये तैयार हो जाती है। 10 से 15 मिनट के अंदर ये बन के रेडी हो जाती है। अब इसमें हम डमा-, डालेंगे टमाटो प्यूरी, जो हमने फ्रेश टमाटो को पीस के बनाया है, और इसको भी हम कंटिन्यूस चलाते रहेंगे और इसको हमें अच्छा से पका लेना है जब तक इसका जो पूरा पानी है वो जल ना जाए, सिक ना जाए। इस तरह से इसको हम चलाते रहेंगे। तो ये देखिए धीरे-धीरे पानी इसका काफ़ी कम हो गया है। तो ये देखिए अब ये बहुत अच्छे से पक चुका है, ये हमारे पक के एकदम रेडी हो गया है टमाटो। तो चलिए अब जो है हम इसमें जो चावल हमने भिगोए थे वो हम इसमें ऐड कर देंगे। पानी जो है वो निकाल लेंगे हम, सिर्फ चावल इसमें डालेंगे। अब इसमें हम डालेंगे राजमा आधा कप, जो बॉयल करके हमने तैयार करके रखा था। अब ये देखिए बेल पेपर्स हमने लिया है, रेड, ग्रीन और येलो, ये तीनों आधा कप है जिसको हमने चॉप कर लिया है। ये देखिए इसमें हम ऐड कर देंगे तीनों बेल पेपर्स। अब हम इसमें डालेंगे हाफ कप स्वीट कॉर्न, ये हमने फ्रोज़न दिया है यहाँ पे, आप चाहे तो फ्रेश भी ले सकते हैं। इसमें हम डालेंगे चिली फ्लेक्स। अब इसमें ऐड कर देंगे हम ऑरिगेनो। अब इसमें हम डालेंगे हल्दी आधा चम्मच।
एक चम्मच हम डालेंगे रोस्टेड जीरा पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर। अब डालेंगे हम काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और अब इसमें हम डाल देंगे नमक। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये सब जो इंग्रेडिएंट्स है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए इस तरह से हम इसको चलाएंगे। अब इसमें हम थोड़ी सी डालेंगे काली मिर्च पाउडर ताकि इसका जो फ्लेवर है और इन्हांस हो जाए। तो अब इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे पानी। पानी हम यहाँ पे दो कप हमने पानी डालेंगे यहाँ पे, जिसको हमने हल्का सा गर्म कर लिया था पहले। जितना हम चावल लेते हैं उसका डबल हम पानी डालेंगे, यानी कि हमने एक कप चावल लिया था तो दो कप हम इसमें गुनगुना पानी ऐड करेंगे। अब इन सब चीज़ को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इस तरह से। अब इसको हम लिड लगा के ढक के इसको पकने के लिए छोड़ देंगे मीडियम से लो फ्लेम में। अब तो देखिए पाँच सात मिनट हो चुके हैं, चेक कर लेते हैं उसको। तो ये देखिए हमने इसको चलाया है स्पैचुला की मदद से, तो इसमें अभी थोड़ा पानी है और थोड़ा सा कड़क भी लग रहा है। तो ये अभी तक अच्छे से पका नहीं है, इसको अच्छे से हिला लिया। अब इसको वापस लिड लगा के हम पकने के लिए तीन चार मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए अब तीन चार मिनट हो चुके हैं, चलिए चेक कर लेते हैं। तो देखिए अब पानी जो है बिल्कुल भी जल गया है, ख़त्म हो गया है और चावल भी लगभग पक गया है, देखने में ऐसे ही लग रहा है। तो चलिए चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए अच्छे से प्रेस हो रहा है, यानी कि चावल जो है हमारा पक गया है। गैस को हम ऑफ़ कर देंगे। अब इसमें हम धनिया पत्ता डाल देंगे। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही फास्ट recipe है, बहुत जल्दी से बन जाती है। जब कभी भी भूख लगे दस पंद्रह मिनट में कुछ बनाना हो तो ये झटपट से बन जाती है और बहुत ही tasty और मज़ेदार बनती है। तो चलिए अब इसको सर्विंग बोल में हम सर्व कर देते हैं। तो फ्रेंड्स आप इसको बच्चों को टिफ़िन में भी डाल सकते हैं, ये mexicanrice आप ऑफिस में भी डाल सकते हैं टिफ़िन में। ये बहुत ही tasty और बहुत ही अच्छी लगती है। तो चलिए ये जो हमारी onepotmeal है वो बिल्कुल बन के रेडी हो गई है। बहुत yummy लग रही है, बहुत कलरफुल है और बहुत tasty भी है। साथ ही साथ नेचोस ना हो तो ये हो ही नहीं सकता है। Mexican रेसिपीज़ में नेचोस भी बहुत ज़रूरी होता है ताकि इसका टेस्ट और भी बढ़ जाए। तो देखिए नेचोस को हमने यहाँ पे सर्व कर दिया है हमारे राइस के साथ में। आप चाहे तो इसको क्रश करके भी इसमें सर्व कर सकते हैं। अब इसमें मैं थोड़ा सा चीज़ भी ग्रेट करके डाल रही हूँ। आप चाहे तो ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसमें चीज़ भी डाल सकते हैं, इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें।